हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel the Sun Institute में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे 2 July 2023 की महत्वपूर्ण घटनाओं के बारे में, जो एग्ज़ाम की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण हैं। जैसे क्वेश्चन नंबर एक है, हाल ही में राष्ट्रीय डाक कर्मचारी दिवस कब मनाया गया? दोस्तों, इसका राइट आंसर है एक July को, और एक July को ही राष्ट्रीय चिकित्सा दिवस भी मनाया गया। अब नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में वी वेणु को किस राज्य का नया मुख्य सचिव नियुक्त किया गया है? इसका करेक्ट आंसर है केरल राज्य। अब दोस्तों, हम केरल राज्य से जुड़े महत्वपूर्ण तथ्यों एवं जानकारियों को देख लेते हैं जो एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण हैं। जैसे हाल ही में केरल पूरी तरह से ई गवर्नेंस घोषित किया गया है और एनसीबी ने केरल के तट पर 2500 किलोग्राम ड्रग्स जब्त किया है हाल ही में। अब नेक्स्ट देखते हैं, केरल ने अपना संस्थागत रैंकिंग ढांचा शुरू किया है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में एडीबी ने नीतिगत सुधारों के लिए किस देश को 50 मिलियन अमेरिकी डॉलर के ऋण को मंजूरी दी है? इसका करेक्ट आंसर है नेपाल। दोस्तों, अब हम नेपाल से जुड़ी महत्वपूर्ण घटनाओं और तथ्यों को देख लेते हैं जो एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण रखते हैं। जैसे भोटो यात्रा उत्सव हाल ही में नेपाल में मनाया गया है और नेपाल में 2025 को विशेष पर्यटन वर्ष के रूप में मनाया जाएगा। और हाल ही में ACC men's premier cup Nepal ने जीता है और नेपाल में ही जीत गढ़ी पर्व मनाया गया है हाल ही में। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, हाल ही में भारत के पहले स्वदेशी परमाणु रिएक्टर का संचालन कहाँ शुरू हुआ है? इसका राइट आंसर है गुजरात। अब गुजरात के बारे में हम कुछ और महत्वपूर्ण जानकारियों को देख लेते हैं। जैसे हाल ही में यूएस चिप की दिग्गज कंपनी माइक्रोन भारत के गुजरात में सेमीकंडक्टर असेंबली स्थापित करेगी। और देख लेते हैं दोस्तों गुजरात के बारे में, राज्य स्तर पर योग सत्र के लिए सबसे अधिक लोगों में लोगों के एकत्र होने का गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड सूरत में बना है। अब नेक्स्ट देखते हैं, स्थापित पवन ऊर्जा क्षमता के मामले में गुजरात शीर्ष पर पहुँच गया है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। हाल ही में किसे प्रतिष्ठित पेन पिंटर पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है? दोस्तों, इसका राइट आंसर है माइकल रोसेन को। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में किस राज्य के पूर्व डिप्टी स्पीकर वीर देविंदर सिंह का निधन हुआ है? इसका करेक्ट आंसर है पंजाब के। अब दोस्तों, पंजाब राज्य से जुड़े हम महत्वपूर्ण घटनाओं और तथ्यों को देख लेते हैं। जैसे पहला राज्य स्तरीय झींगा मेला पंजाब में शुरू हुआ है। और दोस्तों, चलने का अधिकार को लागू करने वाला पहला राज्य पंजाब बना है। चलने का अधिकार का मतलब है जो सड़क बनती हैं उसके किनारे फुट पैदल चलने वालों के लिए एक फुटपाथ बनाना। दोस्तों, यह यह पहला राज्य पंजाब बना है इसको लागू करने वाला। और नेक्स्ट देखते हैं, उत्तर भारत की सबसे बड़ी तैरती हुई सौर परियोजना का उद्घाटन हाल ही में चंडीगढ़ में किया गया है। और राखी गुप्ता भंडारी ने पंजाब के राज्यपाल के प्रधान सचिव का पद संभाला है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों, हाल ही में किस देश के सुप्रीम कोर्ट ने नस्ल आधारित कॉलेज प्रवेश को पलट दिया है? इसका करेक्ट आंसर है अमेरिका ने। दोस्तों, अमेरिका जुलाई 2023 में फिर से यूनेस्को में शामिल होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, हाल ही में गर्नोट डॉलनर को किस कंपनी ने प्रबंध बोर्ड के नए सीईओ के रूप में नियुक्त किया है? इसका राइट आंसर है ऑडी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में जीएसआई द्वारा किस राज्य में भारत का सबसे बड़ा नेचुरल आर्क खोजा गया है? इसका राइट आंसर है ओडिशा में। और ओडिशा में ही आदर्श कॉलोनी पहल लॉन्च की है ओडिशा सरकार ने। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, हाल ही में महिला सीपीएल के लिए साइन अप करने वाली पहली महिला खिलाड़ी कौन बनी है? दोस्तों, इसका राइट आंसर है श्रेयंका पाटिल बनी है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में एलएफ मॉडल एक किस देश द्वारा प्रमाणित दुनिया की पहली इलेक्ट्रिक फ्लाइंग कार बनी है? इसका करेक्ट आंसर है अमेरिका।
अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने जगनन्ना अम्मा ओडी योजना शुरू की है? इसका करेक्ट आंसर है आंध्र प्रदेश राज्य ने। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में किसे सीबीआई का विशेष निदेशक नियुक्त किया गया है? इसका करेक्ट आंसर है अजय भटनागर को। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री ने 101 वर्षीय सिख बुजुर्ग को पॉइंट्स ऑफ लाइट पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर है ब्रिटेन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में डेलाइट ने किसे वरिष्ठ सलाहकार नियुक्त किया है? इसका करेक्ट आंसर है मनोज कोहली। दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही, और अब हम डेली ऐसे ही current affairs की वीडियो लाते रहेंगे इस चैनल पर। दोस्तों, वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।